So hey guys, welcome back with another video. So friends, इस लेसन में हम पढ़ने वाले हैं, इस वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं lesson number 3, a surprise for grandma. तो चलिए बिना देरी के इस वीडियो को शुरू करते हैं। शुरू करने से पहले जो है मैं आपको बता दूं कि अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं या पहली बार आए हैं तो इससे सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लें। तो यहाँ पे सबसे पहला लिखा हुआ है लिसन, रीड एंड इनैक्ट, यानी कि आप इसे सुनो, पढ़ो और फिर इसके हिसाब से आप अभिनय करो, यानी कि आप भी ऐसे कर सकते हो अपने घरों में अपने दादाजी के साथ। तो यहाँ पे सोहन एंड स्वीटी, ये दो बच्चे हैं जो अपने दादा दादी से मिलने जाते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे लिखा क्या है, Sunday is a holiday, Sohan and Sweety are going to visit grandma and grandpa. कहने का मतलब संडे जो है वो उस दिन छुट्टी होती है और सोहन और स्वीटी अपने दादा दादी से मिलने जाते हैं। तो जाते हैं तो सबसे पहले कहते हैं हेलो ग्रैंडमा, हेलो ग्रैंडपा, यानी दादाजी को और दादी जी को दोनों हेलो बोलते हैं। उसके बाद यहाँ पे क्या लिखा है, grandma has been busy today, she has clean all the rooms, she has wiped all the windows. कहने का मतलब अब ग्रैंडपा बोल रहे हैं कि जो ग्रैंडमा हैं वो आज बहुत बिजी हैं, उन्होंने सारे रूम्स को साफ़ किया, उन्होंने सारी विंडो को वाइप किया, साफ़ किया, ठीक है, खिड़कियाँ, रूम साफ़ किए, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, आगे यहाँ पे are you tired grandma, let's give grandma a rest today, just sit and have a rest. कहने का मतलब वो सोहन स्वीटी बोल रहे हैं कि ग्रैंडमा क्या आप थके हुए हो, मतलब आप इतना काम किए तो थक गए होगे। Let's give grandma a rest today, कहने का मतलब अब, अब ग्रैंडमा को चलो थोड़ा आराम देते हैं, दादी जी को आराम देते हैं। तो उन्हों-, उनको बोले कि आप अब बैठो और थोड़ा आराम करो। अब come on Sohan, come on Sweety, तो यहाँ पे, अ, ग्रैंडपा ने सोहन और स्वीटी को जो है बुलाया, ठीक है, कि come on Sohan, come on Sweety. Grandpa, Sohan and Sweety work in the kitchen, they are busy. कहने का मतलब ग्रैंडपा जो है सोहन और स्वीटी को बुलाए और फिर किचन में जो है वो काम करने लगे। दे आर बिजी मतलब किचन में बिजी हो गए। अब समझ ही रहे हो कि किचन में बिजी करें यानी कि ग्रैंडमा को आराम कर, अ, करवाना है और ग्रैंडपा के साथ सोहन और स्वीटी किचन में कुछ ना कुछ उनके लिए पका रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ पे उस, उन दोनों ने फिर ग्रैंडमा के पास आए और बोले come to the kitchen grandma, come and see, मतलब, अ, दादी किचन के, किचन पे आओ, किचन में आओ और फिर देखो, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, Oh soup, sandwiches and salad, what a treat. मतलब जब भी दादी किचन में आई और फिर मतलब डिनर टेबल पे और उन्होंने देखा कि क्या बात है, सूप है, सैंडविचेस है, सैलेड भी है, तो बोले क्या बात है, क्या ट्रीट है। हाँ sorry. Grandma, do you like banana delight? Oh I love it. तो सोहन और स्वीटी बोलते क्या आपको बनाना डिलाइट पसंद है? तो दादी ने बोला बिल्कुल, बहुत ज़्यादा पसंद है, बेहद पसंद है। तो यहाँ पे आगे बढ़ते हैं, यहाँ पे लिखा है now and now there is a surprise for you grandma, open this parcel. तो अब यहाँ पे सोहन एंड स्वीटी बोलते हैं कि Grandma अब आपके लिए एक surprise है, इस पार्सल को ओपन करिए। तो उन्होंने ओपन किया और यहाँ पे क्या, क्या आता है, ओ a mobile phone, what a surprise. But अब दादी जी ने बोला कि, अ, उन्होंने पार्सल खोला और बोला कि एक मोबाइल फ़ोन, क्या बढ़िया surprise है। लेकिन अभी उन्होंने बोला लेकिन, तो इन लोग बोलते हैं कि grandma no buts now, I know your problem, you don't know how to use this, but don't worry we will all help you. कहने का मतलब है दादी ने बोला बट लेकिन मुझे चलाने नहीं आता, वो ऐसा बोलने वाली थी। लेकिन सोहन और स्वीटी बोलते हैं कि हम आपकी प्रॉब्लम जानते हैं कि आपको यूज़ करने नहीं आता मोबाइल फ़ोन, बट हम जो है आपको आपकी मदद करेंगे, आपको सिखाएँगे कि कैसे जो है मोबाइल फ़ोन यूज़ करते हैं। ठीक है, तो ये था हमारा स्टोरी, बहुत ही प्यारा सा। सोहन और स्वीटी अपने Grandma ग्रैंडपा से मिलते हैं और उनको surprise भी देते हैं। तो यहाँ पे आपको ये सा-, सारी चीज़ें समझ में आ गई होंगी। अब बढ़ते हैं थोड़ा आगे, देखते हैं कि क्या-क्या चीज़ें दी हुई हैं। तो यहाँ पे सबसे पहले आप देखो, यहाँ पे लिखा है look and say, second thing. हाँ, तो यहाँ पे लिखा है has been what did for today us here she we how please. तो यहाँ पे आपको इसी तरह लुक यानी इसको देखना था और इसको पढ़ना था। ठीक है, तो इस तरह आपने पढ़ लिया। अब हम बढ़ते हैं यहाँ पे अपने आंसर द फॉलोइंग क्वेश्चंस। तो यहाँ पे लिखा है ना, first number, who are going to visit grandma and grandpa. तो भाई Grandma और ग्रैंडपा, दादा दादी से कौन मिलने जा रहा है? तो Sohan and Sweety. Sohan and Sweety are going to visit grandma and grandpa. Okay, so ये आपका आंसर होगा। सेकंड, सेकंड क्वेश्चन क्या बोलता है, who, who has been busy today. तो यहाँ पे कौन बिजी है भाई, आज कौन बिजी है? दादाजी ने किस क्या बोला था, कौन बिजी है? So grandma has been busy today, मतलब आज Grandma बिजी हैं।
अब next question C, where do grandpa Sohan and Sweety work? तो सो, uh, ग्रैंडपा सोहन स्वीटी कहाँ पे वर्क करते हैं? किचन में। So grand, grandpa Sohan and Sweety work in the kitchen. Next question, next and last question D, what is the surprise for grandma? तो Grandma के लिए क्या surprise था? Mobile phone. So answer will be a mobile phone is the surprise for grandma. Okay, have you understood? आपको समझ में आ गया होगा। तो आगे बढ़ते हैं। अब यहाँ पे देखो क्या लिखा हुआ है फोर्थ में। फोर्थ में लिखा है who said the following. Okay, मतलब कि ये जो यहाँ पे लिखी हुई चीजें किसने कही, ठीक है, किसने कही। पहला है A, are you tired grandma? तो किसने ये बात कही थी? सोहन एंड स्वीटी ने। तो Sohan and Sweety said to grandma. Okay, next B, come on Sohan come on Sweety. अब दोनों लोग को किसने बुलाया था किचन में? हाँ, ग्रैंडपा ने। So grandpa said to Sohan and Sweety. Okay, next C, oh a mobile phone. ये वर्ड किसने कहा था? जब surprise उन्होंने खोला दादी ने और कहा ओ अ मोबाइल फोन, तो यहाँ पे हम लिखेंगे Grandma said these words, means ये वर्ड जो है वो Grandma ने बोला था, ठीक है। Next, next and last, okay, D, but don't worry we will all help you. तो ये वाली बात लास्ट में एकदम बोली थी सोहन एंड स्वीटी ने, जब, अ, दादी ने कहा कि मुझे तो मोबाइल चलाने नहीं आता, ठीक है। तो यहाँ पे हम बोलेंगे Sohan and Sweety said to grandma. Okay, तो इस तरीके से था ये हमारा fourth, uh, who said the following हो गया, आपको समझ में आ गया होगा। अब बढ़ते हैं फिफ्थ एंड लास्ट फॉलोइंग पे। देखो क्या लेके रखा है, क्या लिख के रखा है, how can we keep the following clean. मतलब अब यहाँ पे जितनी चीज़ें लिखी हुई हैं ना, इसमें हम बोल रहा है कि हम इन सबको कैसे क्लीन रख सकते हैं, ठीक है। मतलब हमारी बॉडी को, क्लोथ्स को यानी कपड़ों को, होम यानी अपने घर को और अपने स्कूल को कैसे क्लीन कर सकते हैं, ठीक है। अब बॉडी, सुबह सुबह उठ के आप क्या करते हो, ब्रश करते हो, उसके बाद आप नहाते हो, आपके नाखून बढ़ जाते हैं तो आप नाखून काटते हो, ठीक है। इस तरीके से आप अपने बाल भी झाड़ के रखते हो, तो ये सारी चीज़ें हैं। तो आप इसमें लिखना, मैं आपको एग्जाम्पल के लिए दो बता देता हूँ। सो बॉडी को हम, अ, ब्रशिंग ब्रशिंग से क्लीन रखेंगे और बाथिंग से क्लीन रखेंगे और कटिंग द नेल्स, बट दो आपको फिल करने में सिर्फ दो दो बताऊंगा, ठीक है। क्लोथ्स को आप क्या करते हो कि आपके क्लोथ्स क्लीन रहते हैं। First thing washing, second thing ironing, बाकी थर्ड एंड फोर्थ और भी चीज़ें अगर आपको पता चले अपने मम्मी पापा या कहीं से भी तो आप खुद से फिल करना या कमेंट में बताना, ठीक है। होम जो है वो हम कैसे क्लीन रखते हैं, हाँ हमारा जो घर होता है होम, उसे हम कैसे क्लीन रखते हैं, झाड़ू लगाते हैं, पोछा लगाते हैं, धूल गर्दे साफ करते हैं, बराबर ना। तो हम यहाँ पे स्वीपिंग कर देंगे, स्वीपिंग, डस्टिंग, ओके, या फिर आप कह लो मॉपिंग कर लें, ठीक है। स्कूल को आप कैसे कर लो, आ, कैसे साफ रखते हो, आपका स्कूल कैसे साफ होता है, बहुत सारे कचड़े होते हैं ना, तो आप कैसे साफ रख सकते हो। आप जो है स्कूल में डस्टबिन में, मतलब आपके जो भी कचड़े हैं उन सबको आप डस्टबिन में डालो, मतलब जो आपके रैपर्स हैं, जो आपके पेपर्स हैं, जो आपके पेंसिल के जो छिलके वगैरह होते हैं, ठीक है, उन्हें आप डस्टबिन में डालो। तो यहाँ पे यूज़ डस्टबिन कर सकते हो, मॉपिंग कर सकते हो, वहाँ भी स्वीपिंग होता है, ठीक है। ये सारी चीज़ें जो आते हैं, मतलब जो स्कूल में साफ़ सफाई करते हैं, ठीक है, मौसी वगैरह लोग, तो वो क्या करते हैं, वो झाड़ू लगाते हैं, पोछा लगाते हैं, ठीक है। तो by use dustbin, by mopping, by sweeping, ठीक है, तो हमारा स्कूल जो है क्लीन हो सकता है, ठीक है। तो यहाँ पे देखो हमारा ये लेसन जो है इजीली ख़त्म हो गया, बहुत ही आसान लेसन था, बहुत ही आई होप आपको मज़ा आया होगा, समझ में आया होगा। समझ में आया होगा तो वीडियो को लाइक ज़रूर करना और चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करके जाना और अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को ज़रूर शेयर करना। तो फ्रेंड्स वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद, थैंक यू.